हेलो स्टूडेंट्स, यहाँ पे हम कुछ क्वेश्चन स्टार्ट करें डिस्कस करना, और जो क्वेश्चंस हैं वो हैं हमारे chapter human health and disease से हैं। तो फर्स्ट कुछ हमारे पास असर्शन एंड रीजनिंग के क्वेश्चन, उसके बाद हम डिस्कस करें कुछ जनरल क्वेश्चंस, जो कि ज़्यादा क्वेश्चन उनमें से डायरेक्ट क्वेश्चंस हैं, क्योंकि चैप्टर में ज़्यादा क्वेश्चन जो हमें पूछे जाते हैं डायरेक्ट ही पूछे जाते हैं। तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है addict take alcohol and barbiturate together, किसमें? असर्शन में। असर्शन कह रहा है कि एडिक्ट जो है, जो लोग एडिक्टेड होते हैं किसी चीज़ को लेके, वो पर्सन अल्कोहल और बार्बिचुरेट दोनों साथ में लेते हैं। रीजन दिया the combination of these two substance is less harmful to the body. तो ये बात रॉन्ग है कि अगर ये दोनों साथ में ले रहे हैं तो इनका हार्मफुल नहीं, इनके साइड इफेक्ट ज़्यादा होंगे बॉडी पे। तो यहाँ पे हमारे पास जो है ए ऑप्शन तो ठीक दे रखा है कि लोग ऐसे हैं जो लेते हैं क्या अल्कोहल और बार्बिचुरेट, लेकिन उनकी बॉडी पे इसका बहुत ज़्यादा साइड इफेक्ट देखने को मिलता है, इसलिए हमारे पास ऑप्शन सी होगा इसका। असर्शन में गया, में गिवन है ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन और transplantation patient to given immunosuppressive drug. जो ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन जब होगा तो वहाँ हम पेशेंट्स को इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग प्रोवाइड करेंगे। अब इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग जो होती है उनका काम होता है कि जो इम्यूनोलॉजिकल रिस्पॉन्सेज है, रिस्पॉन्सेज हैं उनको सप्रेस करना, उनको अवॉइड करना, जिससे कि, अ, जो, जो, अ, रिसिपिएंट है उसकी बॉडी उसके अगेंस्ट जो है एंटीबॉडी फॉर्म ना करना स्टार्ट कर जाए। अब रीज़न क्या कह रहा है, transplanted, transplanted tissue has antigens. जो ट्रांसप्लांटेड टिश्यूज़ हैं उनमें क्या होगा, एंटीजन्स होंगे, और वो एंटीजन क्या करेंगे, which stimulate the specific immune response to the recipient. तो ये सही बात है, ट्रांसप्लांटेड टिश्यू ऐसा करता है और उसको स्टॉप करने के लिए हम इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग प्रोवाइड करते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास दोनों बातें ठीक हैं, और यहाँ पे हमारा हो जाए क्या ए ऑप्शन, यहाँ पे ए और आर दोनों ठीक हैं, असर्शन रीजनिंग दोनों ठीक है, और रीजनिंग जो है एक्सप्लेनेशन है हमारा किसका, असर्शन का। अब सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, sorry third question, assertion interferon help to eliminate viral infection. हाँ, तो ये असर्शन राइट है हमारा, इंटरफेरॉन्स हेल्प करते हैं हमारी किसमें, वायरल इन्फेक्शन को एलिमिनेट करने में। और कैसे करते हैं, इंटरफेरॉन जो है मेनली जब भी कहीं इंटर करेंगे हमारे वायरल्स बॉडी के अंदर, तो जो जिस सेल के अंदर ये इंटर कर जाएगा वो सेल क्या करेगा, साइटोकाइनिन सॉरी इंटरफेरॉन रिलीज करना स्टार्ट करेगा। क्या स्टार्ट करेगा, इंटरफेरॉन रिलीज करना स्टार्ट करेगा। और इंटरफेरॉन से प्रॉफिट ये होगा कि जो अदर सेल्स हैं जब उन पर उनके पास इंटरफेरॉन जाएगा तो उन पे जो रिसेप्टर्स प्रेजेंट हैं वायरस के लिए वो क्लोज हो जाएँगे, जिससे कि वायरस क्या करेगा, अदर सेल में एंट्री नहीं कर पाएगा। ठीक, तो यही चीज़ हमें कहाँ गिवन है, रीज़न में क्या गिवन है, interferon release by infected cells the nearby and infected cell and make them resistance to viral infection. और इससे क्या होगी, नेबरिंग सेल जो है रेजिस्टेंस हो जाएगी। तो यहाँ पे भी दोनों बात सही है और एक्सप्लेनेशन भी सेम है, तो हमारे पास ये ऑप्शन आ गया। If fourth question, in alcoholic drink the alcohol is converted into glucose in the liver. तो ये बात बिल्कुल गलत बोल रखी है कि अल्कोहलिक, अल्कोहल जो है ग्लूकोज में लीवर में कन्वर्ट नहीं होगा, और लीवर में कन्वर्ट नहीं होगा तो रीज़न क्या दिया इसका, liver cell are able to produce glucose from alcohol by back fermentation. तो ये भी बैक फर्मेंटेशन वाला भी कॉन्सेप्ट भी रॉन्ग है। तो यहाँ पे हमारे पास both A and R is false, R false हो गया। Assertion, macrophages occur only in the connective tissue. Macrophage जो हैं कहाँ होते हैं, कनेक्टिव टिश्यू में होते हैं। तो ये बात जो बोल दिया, कहा कि ओनली कनेक्टिव टिश्यू में होते हैं, तो यहाँ पे ये भी रॉन्ग हो गया। क्यों? क्योंकि मैक्रोफेज जो हैं सिर्फ कनेक्टिव टिश्यू में नहीं होते, क्योंकि और सब कनेक्टिव टिश्यू में नहीं मिलते, हमें मेनली एरियोलर जो है जी या इंटरसेलुलर स्पेस में पाए जाने वाले टिश्यूज़ हैं उनके साथ में हमें मिलता है। ठीक, अब रीज़न क्या दे रहा है, role of neutrophil is different from that of macrophage. तो ये बात भी रॉन्ग है। न्यूट्रोफिल और मैक्रोफेज दोनों काम क्या है, फैगोसिटिक नेचर इनका, जो भी फॉरेन पार्टिकल आएँगे उनको इन्हें कंज्यूम करना होता है। <clears throat> तो यहाँ दोनों असर्शन रीजन फॉल्स है, तो फोर्थ ऑप्शन राइट है। Which disorder is not related with smoking. अब इनमें जो डिसऑर्डर गिवन है ए टू जी गिवन है, इनमें से कौन सा स्मोकिंग से रिलेटेड नहीं है। फर्स्ट हमारे पास क्या है, लंग कैंसर गिवन है। फर्स्ट लंग कैंसर गिवन है, तो लंग कैंसर स्मोकिंग से कॉज होता है। ब्रोंकाइटिस की जो प्रॉब्लम आती है उसमें भी स्मोकिंग का रोल है। एम्फाइसीमा में हमें इसका रोल नहीं पड़ता। उसके साथ सी एच डी हो गया, कोरोनरी हार्ट डिजीज़ हो गया, यहाँ भी इसका रोल हमें नहीं दिखाई पड़ेगा। गैस्ट्रिक अल्सर, गैस्ट्रिक अल्सर में भी जो है स्मोकिंग कॉज करेगा, क्योंकि जो स्मोकिंग के थ्रू जो गैसेस हैं आ रही हैं वो इंटर कर रही हैं हमारे ओसोफेगस में भी। यूरिनरी ब्लेडर कैंसर यहाँ भी नहीं पहुँचेंगे, ठीक, तो यहाँ भी चांस नहीं है। Throat cancer, throw throat cancer में जो इसका रोल रहेगा, तो अगर हम बात करें एम्फाइसीमा की बात करते हैं, कोरोनरी हार्ट डिजीज की बात करते हैं और यूरिनरी ब्लेडर कैंसर की बात करते हैं, इन तीनों को छोड़ दें तो हर जगह स्मोकिंग का इफेक्ट पड़ेगा। और हमसे पूछा क्या गया है कहाँ किस पे स्मोकिंग का इफेक्ट नहीं है, तो सी डी एफ पे नहीं है, हमारा ऑप्शन सी हो गया यहाँ पे।
AIDS is due to destruction of killer T cell, destruction of helper T cell, lack of interferon. तो destruction of helper T cell. AIDS में होता क्या, जो हेल्पर टी सेल्स हैं, टी लिम्फोसाइट्स हैं, उनको ये किल करना स्टार्ट करता है, जिससे कि कि टी सेल्स की जो पॉपुलेशन है हमारी बॉडी के अंदर वो कम होने लगती है, और हमारी बॉडी में जब पॉपुलेशन कम होने लगती है तो जो है जो अदर डिजीज़ है उनका अटैक हमारी बॉडी पर होना स्टार्ट करता है। ये जो अदर माइक्रो ऑर्गेनिज्म वो हमारी बॉडी पर ईजिली ग्रो करना स्टार्ट करते हैं, क्योंकि जो हमारी बॉडी में इन्फॉर्म करते हैं बी सेल को, मेनली टी सेल काम क्या है, बी सेल को इन्फॉर्म करना कि बाहर से कोई आया उसके लिए एंटीबॉडी बनाओ और उसे मारो। लेकिन यहाँ एड्स में क्या होता है, टी सेल्स ही हमारे बेचारे मारे जाते हैं और वो फिर उसके बाद होता है कि हमारी बॉडी की इम्यूनिटी ख़त्म होने लगती है। Morphine obtain from opium is, morphine जो ऑब्टेन करते हैं ओपियम से वो है क्या, वो हमारा क्या है, एल्कलॉइड है। Antigen binding site in an antibody is found between, तो एंटीजन बाइंडिंग साइट कहाँ मिलती है, antigen binding site is in an antibody is found in between one heavy and one light chain कहाँ है, फोर्थ ऑप्शन हमारा राइट है यहाँ पे। The stimulant present in tea, coca and cold drink, जो कोल्ड ड्रिंक है वहाँ कोका और टी में हमें मिलता क्या है, कैफीन मिलता है। Diaceto acetyl morphine is commonly known as heroin. Active immunity development is referred to natural killer cell, helper T cell, memory cell. Memory cell. Active immunity जो मिलती है हमें किससे मिलती है, मेमोरी सेल से मिलती है। और ये जनरेट कब होगा, जब फर्स्ट टाइम कई, फर्स्ट टाइम किसी पार्टिकुलर पैथोजन से इनकाउंटर होगा, उसके अगेंस्ट हमारी बॉडी क्या करेगी, मेमोरी फॉर्म कर लेगी, और जब भी फ्यूचर में कभी वो हमारी बॉडी के अंदर इंटर करेंगे तो जो है यहाँ पे उसके अगेंस्ट एक्टिव इम्यूनिटी प्रोड्यूस होगी। तो मेमोरी सेल इसमें काम करेंगे हमारा। Colostrum provide the infant with passive immunity. Colostrum जो है क्या करता है, पैसिव इम्यूनिटी प्रोवाइड करता है। If a person shows the production of interferon in his body, chances are that he is suffering from viruses. Interferon virus के साथ प्रोड्यूस होते हैं, और इसमें से जो डिजीज गिवन हमें मीजल्स गिवन है, एंथ्रेक्स गिवन है, टेटनस, मलेरिया। तो इनमें से जो मीजल है वो कॉज करता है हमें, क्योंकि ये वायरस डिजीज है। हीमोजोइन, हीमोजोइन का प्रोड्यूस होता है जब हमारे आरबीसीज रैप्चर होते हैं ड्यूरिंग मलेरियल इन्फेक्शन। जब मलेरियल इन्फेक्शन होता है तो आरबीसी रप्चर होते हैं, हीमोजोइन रिलीज होता है, और इसी के कारण जो है हमें एक पीरियडिक जो है शिवरिंग और उसके साथ साथ हाई फीवर की प्रॉब्लम आती है, स्वेटिंग की प्रॉब्लम आती है मलेरिया केस में। वो कब आती है, जब हीमोजोइन रिलीज होता है। तो अब प्रिकर्सर ऑफ हीमोग्लोबिन नहीं है ये। एक टॉक्सिन, टॉक्सिन फ्रॉम स्ट्रेप्टोकोकस वो भी नहीं है। A toxic from Plasmodium species, तो हाँ प्लाज्मोडियम मलेरिया कॉज करता है, तो ये वहीं से बात आएगी इसकी।
One of this technique is the safest for the detection of cancer. तो सेफेस्ट टेक्निक एमआरआई है। एमआरआई कहाँ गिवन है? थर्ड ऑप्शन में गिवन आपको मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग में। Motile zygote of Plasmodium occur in gut of the female Anopheles. हाँ, ये फर्स्ट ऑप्शन में ही गिवन है हमें, फीमेल एनाफिलीज के गट में सर्वाइव करते हैं, मोटाइल जाइगोट सर्वाइव करता है। एथलीट फुट कौन कॉज करता है? टाइनिया पैडिस, इसका ही फर्स्ट ऑप्शन इधर रखा है तो यही राइट, आगे नहीं जा रहे हैं हम। The drug which do not develop, the drug which do not develop physiological dependence are. अब इनमें से कौन सी ड्रग है जिसका फिजियोलॉजिकल डिपेंडेंसी नहीं है, मतलब कि आप में एडिक्शन नहीं होती है। तो फर्स्ट सेडेटिव और ट्रैंक्विलाइजर्स में होती है, स्टिमुलेशन कोकीन, स्टिमुलेटेड कोकीन में नहीं होती है और इसे एज ए मेडिसिन पर्पज़ के लिए यूज़ करते हैं। ओपिएट में पता है ओपियम में होती है। हेलोजिनेसेंस जिनमें हेलोजिनेशन होती है उनमें भी होती है। तो यहाँ पे क्या होगा? बी ऑप्शन राइट होगा। Young drug addict use to show symptom of depressed brain activity, feeling up calmness, relaxation and drowsiness, possibly he was taking Valium. यहाँ पे क्या होगा? ये जो है सिंपली कौन सी ड्रग होगी? यहाँ पे वैलियम जो है उसका इफेक्ट होगा। पैथिडीन हो गया, मरिजुआना हो गया, एम्फेटामाइन, इनके इफेक्ट नहीं होंगे इसमें, इसमें वैलियम के कारण होगा। Which part of the poppy the plant yield opium. अब पोपी का कौन सा पार्ट जो ओपियम के लिए यूज़ करेंगे हम, वो हो गया हमारा latex from unripe pod. Lysozyme present in perspiration, saliva and tears destroys. तो जो लाइसोजाइम प्रेजेंट है, लाइसोजाइम मिली बैक्टीरिया को किल करते हैं, तो यहाँ पे बी ऑप्शन बैक्टीरिया के बारे में देखा है, सर्टेन टाइप ऑफ बैक्टीरिया, और ये हमें मेनली इम्यूनिटी प्रोवाइड करते हैं तरह से, यह जो फॉरेन मटेरियल में किल करने में हेल्प करते हैं लाइसोजाइम। अब नेक्स्ट है ट्वेंटी थर्ड, और ट्वेंटी थर्ड ये रिपीट है एक तरह से। पहले हीरोइन की बात आई थी, वहाँ पूछा था कि डायसिटाइल मॉर्फिन जो है उसका कॉमन नेम हीरोइन है। अभी हीरोइन का केमिकल नेम यहाँ पूछ लिया क्या, डायसिटाइल मॉर्फिन है। Twenty four, damage damage of thymus in a child में lead to reduction of haemoglobin, नहीं, हीमोग्लोबिन का रिलेशन नहीं है, इम्यूनिटी से रिलेशन इसका। Loss of antibody mediated immunity नहीं, बी सेल की बात आएगी इसमें, आ, इसमें सेकंड पे नहीं आएगा। Third option reduction in stem cell production, इसकी बात भी नहीं आएगी। लॉस ऑफ सी एम आई यहाँ पे आएगा, सेल मीडिएट इम्यूनिटी में प्रॉब्लम होना स्टार्ट होगी अगर थाइमस डैमेज हो गया तो।
वाइडल टेस्ट टाइफॉइड कहाँ है? Third option. Syphilis is caused by Treponema pallidum, fourth option. Both B and B cells and T cell immune system architect in bone marrow, दोनों का स्ट्रक्चरिंग कहाँ होती है? बोन मैरो में होती है। Aedes aegypti is a virus, is a vector for malaria, नहीं। Anopheles is the is Anopheles जो है वो वेक्टर है किसका? मलेरिया का। एडीज जो है वो है डेंगू फीवर, येलो फीवर के लिए है। और यहाँ ऑप्शन आपके साथ दोनों दे रखे हैं, तो यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन राइट हो गया। Which are the following are the most abundant type of antibodies, इसमें से आईजीजी जो है सबसे ज़्यादा मिलने वाला एंटीबॉडी है हमारे पास। Which of the following act as a physiological barrier to the entry of micro organism in human body, तो वो क्या है? टीयर्स है। क्लियर। तो यहाँ पे जो थर्टी क्वेश्चन लिए थे वो कंप्लीट हो गए, और इस सारे के सारे क्वेश्चन जो है पीछे प्रीवियस ईयर जो है हमारा उसमें आए हुए हैं, पीएमटी या NEET के एग्ज़ाम में आए हुए हैं, वही क्वेश्चन ये थे और ये कंप्लीट हो गए यहाँ पे।